हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Technical hive चैनल पे और मेरा नाम है अरुण। और मेरे पास हाथ में आपको दिख ही रहा होगा redmi 4 है। और जैसे कि देख सकते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिवाइस इन्फॉर्मेशन के अंदर कि ये मेरे पास redmi 4 है जो कि बेस्ड है 9.5 MIUI version पे, जो कि ये 9.5.5.0। तो इसके अंदर आपको एक नया अपडेट देखने को मिल जाता है जिसके अंदर आपको परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइज देखने को मिल जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे MIUI version 9.5.10.0 जो कि है 210 MB का अपडेट आया है फ़िलहाल मेरे फ़ोन पे। तो इसके अंदर आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिल जाते हैं आप यहाँ देख पा रहे होंगे। ये पहला है ऑप्टिमाइजेशन है, जो कि आपका फ़ोन ऑप्टिमाइज रहेगा, मीन्स परफॉर्मेंस में थोड़ा मोड़ा इंक्रीजमेंट देखने को मिल सकता है आपको। और साथ ही साथ होम स्क्रीन में कुछ चेंजेस किए गए हैं, साथ में म्यूज़िक एप्लीकेशन के अंदर आपको चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। सेटिंग्स के अंदर भी देखने को मिल जाएंगे आपको, MI apps के अंदर और ब्राउज़र ऐप के अंदर। तो इन्हीं सारे एप्लीकेशन के अंदर आपको चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। मीन्स जैसे कि होम स्क्रीन के अंदर दिया हुआ है deleted shortcuts for moving data and managing second space, means आपका शॉर्टकट डिलीट हो जाएगा ऑटोमेटिकली अगर आप उस एप्लीकेशन के डाटा को मूव करते हैं कहीं और तो। और साथ ही साथ यहाँ म्यूज़िक के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा पूरा रिवैम्प्ड MI music, means आपका लुक थोड़ा अलग होगा। साथ ही साथ managing audio files on your device is much more convenient now, means आपको अच्छा से मैनेज करने को देखने को मिल जाएगा लिस्ट के अकॉर्डिंग कि आपका किस तरह का आपका ऑडियो फाइल्स अरेंज किया हुआ है। साथ में यहाँ सेटिंग्स के अंदर देखने को मिल जाएगा you can hide the shortcut to second space now, means अब आप सेटिंग्स के अंदर आप shortcut to second space hide कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है। साथ में साथ MI application के अंदर आपको क्या देखने को मिल जाता है, added new tabs on the start page. Start page के अंदर आपको बहुत सारे टैब्स देखने को मिल जाएंगे और आप हॉरिजॉन्टली भी स्क्रॉल कर सकते हैं। पहले आप वर्टिकली स्क्रॉल कर सकते थे, आप हॉरिजॉन्टली भी कर सकेंगे। और ब्राउज़र के अंदर आपको क्या देखने को मिलता है, added a card with recommendation, means आपको ब्राउज़र के अंदर छोटा मोटा कार्ड्स देखने को मिल जाएंगे। उसके अंदर आपको रिकमेंडेशंस मीन्स सजेस्टेड साइट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। और साथ ही साथ ब्राउज़र ऑप्टिमाइज़ किया गया है, improved search bar with bigger input area. तो ये भी काफ़ी अच्छा अपडेट है। तो चलिए अब हम इस एप्लीकेशन को अपडेट करते हैं, मीन्स ये फ़ोन को अपडेट करते हैं इस नए MIUI version में, और देखते हैं इसके अंदर आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिल जाते हैं रियल लाइफ और रियल टाइम में। तो चलिए अपडेट करते हैं।
तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे हमारा फ़ोन रिबूट हो चुका है और सक्सेसफुली अपडेट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे टैप करके देख लेते हैं इसके अंदर क्या क्या चेंजेस देखने को मिल जाता है। और मैं आपको सेटिंग्स के अंदर दिखा देता हूँ कि आपका फ़ोन सच में अपडेट हो चुका है। जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे 9.5.10.0, तो जी हाँ, अपडेट हो चुका है ये फ़ोन हमारा पूरा latest update में। और अभी चेक करते हैं new update अगर आया है तो नहीं आया है, मीन्स यही अभी Redmi 4 का latest update चल रहा है 9.5.10। तो इसके अंदर आपको क्या क्या देखने को मिला था चेंजेस, ज़रा मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ। ऑप्टिमाइजेशन है, होम स्क्रीन है, म्यूज़िक है, सेटिंग्स है, MI apps है, ब्राउज़र, इन सभी के अंदर आपको चेंजेस देखने को मिल जाते हैं। तो साथ साथ यहाँ जैसे कि म्यूज़िक है, तो म्यूज़िक के अंदर मैंने नोटिस किया, तो जैसे कि म्यूज़िक एप्लीकेशन हम ओपन करते हैं तो इसके अंदर भी एक नया अपडेट आ चुका है। तो चलिए मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ। सेटिंग्स वर्जन, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं, तो एक नया अपडेट आ चुका है जहाँ पर आपको म्यूज़िक वीडियो फीचर देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम इसे ट्राई करके देखते हैं कि क्या है इस म्यूज़िक एप्लीकेशन के अंदर जो कि अपडेटेड वाला में है। और बाकी ब्राउज़र की बात करें तो वहाँ पर आपको रिकमेंडेशन सेक्शन आपको देखने को मिल जाता था। तो चलिए अब हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो जैसे कि हाँ यहाँ देख सकते हैं रिकमेंडेड सेक्शन, और साथ साथ यहाँ पर आपको जो टैब दिख रहा होगा ये काफ़ी बड़ा हो गया है। तो ये भी शॉर्टकटली अगर आपको एक्सेस करना है, यहाँ सजेशन सब, यहाँ पर न्यूज़ आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ वीडियो, क्रिकेट, रोज़ बस, यहाँ से आप एक्सेस कर पाएंगे सारे अपने कैटेगरी वाइज इंफॉर्मेशन को। तो ये चेंजेस आए हैं। और साथ ही साथ और इसमें देखें मीन्स इसमें और क्या अंतर आया ज़रा देखें तो you can hide the shortcut to second space now, second space का शॉर्टकट हाइड कर सकते हैं। और साथ साथ MI apps के अंदर आपको क्या देखने को मिला है, added new tabs on start page, you can also scroll horizontally now. तब तक ये म्यूज़िक एप्लीकेशन डाउनलोड हो रहा है, इसे डाउनलोड होने देते हैं। उसके बाद देखते हैं कि MI apps के अंदर आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है। तो जैसे कि हमारा यहाँ डाउनलोडिंग कंप्लीट हो चुका है और हम म्यूज़िक एप्लीकेशन के अंदर देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या क्या चेंजेस देखने को मिलता है। यहाँ नॉर्मली तो खुल चुका है, तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं क्या क्या चेंजेस आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पर ऑनलाइन म्यूज़िक करके आया है, तो यहाँ सिर्फ ऑनलाइन म्यूज़िक ही आप प्ले कर सकते हैं। रहा वीडियो ऑप्शन का, तो वो भी हम चेकआउट करेंगे थोड़ी देर में।
तो हाँ जी हाँ, यहाँ म्यूज़िक वीडियोज़ आपको दिख रहा होगा, ट्रेंडिंग म्यूज़िक वीडियोज़ सेक्शन आपको यहाँ दिख रहा होगा। यहाँ से आप कोई भी म्यूज़िक प्ले कर सकते हैं, आपका जो भी यहाँ पर ट्रेंडिंग म्यूज़िक वीडियोज़ होगा। तो यहाँ से आप ट्रेंडिंग म्यूज़िक वीडियोज़ का एक्सेस कर पाएंगे यहाँ से। और भी बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, ज़रा यहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये म्यूज़िक वीडियोज़ का ऑप्शन काफ़ी अच्छा दे दिया गया है। यहाँ से आप सिंपली जाकर वीडियोज़ देख पाएंगे। एक तरह से समझ लीजिए यूट्यूब का डबल फीचर दे दिया गया है। मीन्स यहाँ पर आप म्यूज़िक भी प्ले कर सकते हैं, साथ साथ वीडियो भी। लेकिन यहाँ सिर्फ यहाँ ट्रेंडिंग म्यूज़िक सेक्शन ही है, इसलिए आप सिर्फ वीडियोज़ यहाँ से ही एक्सेस कर पाएंगे। तो चलिए हमारा यहाँ अपडेट का वीडियो ख़त्म होता है। अगर कोई डिटेल मिस हो गई हो तो मैं माफ़ी चाहूँगा। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और मैं ऐसे ही वीडियोस आप लोगों तक पहुंचाता रहता हूं। और साथ साथ मैंने एक DCA का कोर्स स्टार्ट करने की कोशिश की है, तो मेरे पुराने वीडियो को ज़रूर देख लें। और हाँ, यदि और समय हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तब तक मैं मिलना चाहूँगा आपसे अगले वीडियो में। Till then, be helpful and help others. Goodbye.